I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss.
सजना, संवरना, अच्छा दिखना, प्रेजेंटेबल रहना हम सभी को अच्छा लगता है, पर डेली के बिजी शेड्यूल में खुद के लिए टाइम निकालना बहुत डिफिकल्ट है। और ऐसे में अगर हमें चीज़ें ढूंढना पड़े, नेल पेंट कहाँ है, ये वाली इयरिंग नहीं मिल रही है, तब मुश्किलें और ज़्यादा बढ़ जाती हैं। नमस्ते एंड वेलकम फ्रेंड, आज मैं आपके साथ dressingtable ऑर्गेनाइजेशन शेयर करूंगी। कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों के साथ ये वर्क स्टेशन का सेटअप शेयर किया था, आप लोगों ने उसको काफ़ी पसंद भी किया था। ये मेरा मास्टर बेडरूम है। इसके विंडो वाले एरिया में मैंने अपनी dressingtable बनवाई है। कबर्ड के अंदर ही मैंने ग्लास लगवाया है ताकि उसमें डस्ट भी ना जमे और जब मैं ओपन करूं तो मेरे सामने मिरर हो। ये मैंने बहुत अच्छे से डिटेल में ऑर्गेनाइज किया था। ग्लास वगैरह पूरा फुल साइज का है। विंडो से लाइट भी अच्छी आती है तो मेकअप वगैरह करने में आपको अलग से लाइट नहीं लगानी पड़ती। बट इस रूम से मुझे देश निकाला मिल गया। रीज़न is कि हस्बैंड का वर्क फ्रॉम होम रहता है तो मैं उस कमरे में बार बार नहीं जाती। उसके लिए मैंने चिल्ड्रन बेडरूम में एक और dressingtable बनवाई है। इसमें नीचे थ्री ड्रॉर्स भी हैं, मतलब पिछले वाले से थोड़ा ज़्यादा बड़ा। ये तीन ड्रॉर मैंने कैसे ऑर्गेनाइज किए हैं इसी का वीडियो मैं शेयर करने वाली हूँ। सामने ग्लास है, यहाँ ओपन एरिया भी है जिसमें आप काफ़ी चीज़ें रख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले मैंने उस रूम से अपना सारा सामान ला के बेड पे रख लिया और उसको सेग्रीगेट करना शुरू किया। इसी बहाने सारा सामान भी क्लीन हो जाएगा और डीक्लटरिंग भी अच्छे से डिटेल में हो जाएगी। ये भी पता रहेगा कि मेरे पास चीज़ें कौन-कौन सी है जो मैंने लंबे समय से यूज़ नहीं किया है। सेग्रीगेट करने के बाद सबसे नीचे वाले ड्रॉर में मैंने अपनी एक्स्ट्रा ओकेशनल पहनने वाली ज्वेलरी और बैंगल्स रखी हुई है। यहीं पे एक और बॉक्स में मैंने अपनी बैंगल्स रखी है जिनके बॉक्सेस नहीं थे, इससे वो सेफ रहेंगे। एक कपड़ा भी मैंने डस्टिंग वगैरह के लिए यहाँ रखा है। सेकेंड ड्रॉर में मैंने एक लड्डू के डब्बे में अपनी एक्स्ट्रा नेल पेंट, सिंदूर वगैरह जो एक्स्ट्रा था, इसी तरह से मैंने ब्रेसलेट, ये सब कुछ एक मिठाई के बॉक्सेस में रखा हुआ है। मैं बाहर से कोई ऑर्गेनाइजर खरीदना पसंद नहीं करती। घर में जो भी छोटी-मोटी चीज़ें हैं आप उसी में चीज़ें बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। मिठाई के डब्बों में ही मैंने क्लिप, रबर बैंड और बाकी एक्स्ट्रा चीज़ें रखी हैं। टॉप के ड्रॉर में मैंने अगेन एक चॉकलेट का डब्बा लिया है और उसमें अपनी इयरिंग ऑर्गेनाइज की है। फ्रीज के जो हमारे आइस ट्रे होते हैं वो टूट जाने के बाद कोई काम के नहीं होते क्योंकि उसमें आइस तो आप जमा नहीं सकते, तो उसी में मैंने अपने लिपस्टिक और नेल पेंट ऑर्गेनाइज किए हैं। वो मूव ना करें तो पीछे एक्स्ट्रा सामान रख दिया है।
एक और मिठाई के डब्बे में मैंने अपनी वॉचेस, परफ्यूम, लिपस्टिक रखे हैं और सामने के स्पेस में कॉम वगैरह। इस तरह से इसी स्पेस में मेरा सब कुछ ऑर्गेनाइज हो गया। मिरर के पीछे भी थोड़ा सा स्टोरेज है। यहाँ पे डोर पे मैंने अपने बिंदी का ऑर्गेनाइजर लगाया हुआ है और अंदर की तरफ यहाँ सबसे नीचे एक बॉक्स में एक्स्ट्रा कॉम, लिपस्टिक, काजल जो भी मुझे या तो गिफ्ट मिलते हैं या मैं परचेज करके लाती हूँ वो रख देती हूँ। यहाँ पे बॉक्स में मैं अपने कंगन जो थोड़े एक्सपेंसिव होते हैं वो सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे ऑर्गेनाइज किया हुआ है। इसके ऊपर वाले सेक्शन में मैंने सारे अपने परफ्यूम रखे हुए हैं। इनका गुड कलेक्शन मेरे पास है, ये अभी ओपन तक नहीं किया है मैंने। इसके और ऊपर जो मेरी एक्सपेंसिव ज्वेलरी होती है, प्लेटिनम कोटेड या समथिंग लाइक दैट, वो यहाँ पे मैंने रखा है क्योंकि उनको निकालने में ही मुझे डर लगता है कि कहीं मैं गुमा न दूं, तो ये इनके बॉक्सेस के साथ ही यहाँ पे रखे हुए हैं। इसके और ऊपर अगर आप जाएंगे तो उसमें और दो स्लैब हैं जिसमें मैंने अपने गिफ्ट बॉक्स और एक्स्ट्रा कुछ जो मेरी नीड के सामान है वो सारे बॉक्सेस में ऑर्गेनाइज किया हुआ है। हम सभी kitchen में बहुत सारा टाइम और एफर्ट लगाते हैं ताकि हम अपनी फैमिली का अच्छे से ख्याल रख पाएं। बट अगर kitchen में यूटेंसिल्स, अप्लायंसेस और ग्रॉसरी अपनी सही जगह पे ना रखी हो तो अगेन हमारा बहुत सारा टाइम एंड एनर्जी ऐसे ही वेस्ट हो जाती है। इवन ऑर्गेनाइजेशन की मेथड आपके क्लीनिंग और डिक्लटरिंग के टाइम और एफर्ट को भी कम कर देता है। इसका मतलब आपके पास एक्स्ट्रा टाइम और एनर्जी होगी ताकि उसे खुद पे या कहीं और बेटर जगह पे इन्वेस्ट कर सकें। यहाँ पे मैं kitchen का कुछ एरियाज के ऑर्गेनाइजेशन का वीडियो शेयर कर रही हूँ। बच्चे शाम को कुछ स्नैक्स मांगते हैं तो मैंने इस कॉर्नर पे और इवन इस वाले कैबिनेट में स्नैक्स रखा हुआ है ताकि मेरा बेटा खुद ही उठा के ले सके। यहाँ पे चीजें मैंने जार में रखी थी, बट आप देख रहे हैं कि बहुत सारा वर्टिकल स्पेस खाली है। अब इसके लिए नया ऑर्गेनाइजर लेने के बजाय मैं घर पे पड़े हुए एक पुराने ऑर्गेनाइजर का ही यूज कर रही हूँ। यहाँ पे एक चीज ध्यान देना है कि इसका जो थ्री प्लग का पिन है वो इसे कवर ना हो, तो मैंने उसको थोड़ा सा एकदम दीवार से टिका के रखा। इस पे लाइनर बिछा दिए। लाइनर बिछाने से ना जगह का लुक ही चेंज हो जाता है। सारे स्नैक्स मैंने इसी में ऑर्गेनाइज कर दिए, इवन ऊपर के कैबिनेट वाले।
यहाँ पे मैंने लेवलिंग की हुई है। जिस डब्बे में स्नैक्स है उसका लेवल सामने की तरफ, जब ये खाली हो जाएगा तो मैं इसको पीछे की तरफ टर्न कर देती हूँ, मतलब उन डब्बे में अभी कुछ नहीं है, खाली है। सेकेंड रैक में मैंने जार रखे हैं, बट ये जार इस पे एग्जैक्टली फिट हो रहे थे। इसका मतलब बार बार जब मैं जार निकालूंगी तो उसके कैप में स्क्रैच आएगा, इसलिए मैंने उनको स्लीपिंग मोड में रखा। अब स्लीपिंग में रखने से एक प्रॉब्लम हो रही थी कि ये राउंड है तो इस तरह से रोटेट हो रहे थे और टक टक की आवाज आ रही थी। अब क्या करूं, तो इनके लिए मैंने इस पे एक और मोटा लाइनर बिछा दिया कुशनिंग के लिए। अगर इसके बाद मैं इन पे ये जार रखूंगी तो ये कुशनिंग की वजह से अपनी जगह से हिलेंगे नहीं, इवन दो आप इनको पुश करेंगे तो भी वो जगह पे फिक्स रहेंगे। मेरी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गई और बहुत सारे पैसे भी बच गए नया ऑर्गेनाइजर खरीदने का। सबसे ऊपर मैं फ्रूट्स रखती हूँ। अगर कभी वो रैक खाली हो जाता है, मुझे दही जमाना है तो मैं दही भी वहीं पे सेटल होने के लिए रख देती हूँ। एक मनी प्लांट डेकोरेट करने के लिए। कॉस्ट क्यों खर्च करनी है जब आपके घर की चीजों से ही आप उसको बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने पैसों के साथ बहुत सारा स्पेस भी सेव कर लिया। यहाँ ऊपर वाले कैबिनेट में मैं अपना मिक्सर ग्राइंडर, उसके जार और कुछ और अप्लायंसेस रखती हूँ। इसका रीज़न ये है कि यहीं पे प्लग है तो आसानी से मैं मिक्सर फिट कर सकती हूँ। जार को मैं हमेशा उल्टा रखती हूँ ताकि उसमें डस्ट वगैरह डिपॉजिट ना हो, कैप मिक्स ना हो, इसीलिए उसके ऊपर ही रख देती हूँ। ऑर्गेनाइजेशन की प्रोसेस चलती ही रहती है। जितनी चीजें हैं उन्हीं से हम ऑर्गेनाइज करते हैं, चीजों को चेंज करते हैं ताकि उनकी फंक्शनैलिटी बढ़ जाए। ये सब ट्रायल और एरर से होता है। मतलब आप कोशिश कीजिए, हो सकता है कुछ आप नया सीख जाएं। आगे की वीडियो रेगुलर आएंगे, हो सकता है टाइम थोड़ा यहाँ वहाँ हो तो प्लीज आप उतना कंसीडर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में बहुत ही जल्द। तब तक आप अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखते रहिए। Bye bye.